ये मार्क्यू का microwave है। Microwave कैसे repair करना है मैं अभी आपको यहाँ पे स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा। पहले microwave ओपन करना पड़ेगा। Microwave ओपन करने के लिए इसके बैक साइड में स्क्रूज दिए रहते हैं। ये जो तीन स्क्रूज है ये आपको क्या करना पड़ेगा, रिमूव करना पड़ेगा, निकालना पड़ेगा। उसके बाद ये जो टॉप कवर है वो कवर ओपन करने के लिए आपको पीछे के बाजू उसको खींचना पड़ेगा। खींचने के बाद ऊपर उठा के उसको निकाल देना है। अभी भी मैं आपको microwave में मेन मेन जो पार्ट्स है वो कैसे चेक करना है ये आपको मैं वन बाय वन बताऊंगा। पहले ये ध्यान में रखना है, microwave में तीन प्रोग्राम रहते हैं, माइक्रो, ग्रिल और कन्वेंशनल। Microwave में जब भी फूड पकाना है तो पहली बात तो उसका मेन जो हार्ट है microwave का कौन क्या है, magnetron है। ये magnetron क्या करता है, इसके इलेक्ट जो वेव्स है वो क्या करता है, microwave का मेन हार्ट क्या है, magnetron है। magnetron का क्या काम करता है, काम करता है जो microwave फूड्स इंसर्ट करते हैं उसको फूड्स को वेव्स के थ्रू उसको पकाने का काम करता है। magnetron है, वेव्स के थ्रू काम करता है। सेकेंड थिंग, magnetron को जब भी वर्क होता है तभी वो हीट होता है, हीट होने हीट होता है तभी उसका जो हीट का टेम्परेचर है उसको मेंटेन रखने के लिए यहाँ पे थर्मोस्टेट लगाया हुआ है। थर्मोस्टेट क्या करता है, सर्टन पीरियड जो थर्मोस्टेट पे ये जो टेम्परेचर दिया हुआ है, जैसे कि आपको मैं अभी थर्मोस्टेट ओपन करके बताता हूँ उसमें कितना डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर मेंशन किया हुआ है। यहाँ पे देखो नंबर लिखा हुआ है, कोई कोई थर्मोस्टेट में यहाँ पे टेम्परेचर लिखा रहता है। इस तरीके से ये थर्मोस्टेट नीचे से रहता है। ये थर्मोस्टेट क्या काम करता है कि जब भी magnetron सर्टन पीरियड पे हीट होना है, वही लेवल पे हीट होके थर्मोस्टेट क्या करता है कि उसके ऊपर हीट चला जाता है। जो रिक्वायरमेंट हीट है वही हीट पे काम करने के बाद और थर्मोस्टेट क्या करता है, कट ऑफ करने का काम करता है। क्या करता है, कट ऑफ। That means क्या होएगा, अगर ओवर हीट होता है तो क्या होगा, आपका ये magnetron जल जाएगा और ख़राब हो जाएगा। इसके लिए ये थर्मोस्टेट लगाया रहता है। और एक थर्मोस्टेट जो है आपको दिखाई देगा कि ये <clears throat> filament के इधर लगाया हुआ है। ये जो फिलामेंट है ये स्पेशली कन्वेक्शन जो भी केक बेकिंग करते हैं तभी यूज़ किया जाता है। इसके लिए भी एक थर्मोस्टेट यहाँ पे लगाया हुआ है। इसको, इसका भी टेम्परेचर पर्टिकुलर सर्टन पीरियड पर हीट होता है तो ये थर्मोस्टेट क्या करेगा, कट ऑफ करने का काम करेगा। ये फिलामेंट क्या है, फिलामेंट क्या करेगा, हीट इसको सप्लाई मिलने के बाद इसमें हीट जनरेट होएगा और पर्टिकुलर जो केक है वो बेक हो जाएगा। ये फिलामेंट के लिए, फिलामेंट को लिए पर्टिकुलर जो 230 सप्लाई यहाँ पे आता है वो सप्लाई के थ्रू ये काम करता है। दूसरा यहाँ पे ये नियॉन लैम्प दिया हुआ है। ये नियॉन लैम्प इसमें स्पेशली microwave में जब भी microwave ओपन करते हैं इनसाइड कैबिनेट में आपका लाइट ऑन हो जाएगा। यहाँ पे ये जो स्विच दिया हुआ है ये स्विच के थ्रू क्या आएगा, अगर स्विच ऑन करते हैं ये नो कॉमन स्विच रहता है, ये स्विच जब ये डोर ओपन करेंगे तो एनसी हो जाएगा और आपका ये लाइट ऑन हो जाएगा। दूसरा ये फैन दिया हुआ है, ये फैन अगर ख़राब होता है तभी magnetron ओवर हीट होता है। ओवर हीट होने के बाद ये थर्मोस्टेट क्या करेगा, कट ऑफ करेगा। तो ये फैन स्पेशली magnetron का जो हीट है, हीट जो है बाहर एग्जिट करने के लिए स्पेशली यहाँ पे ये फैंस लगाया रहता है। दूसरा पार्ट है एचवी ट्रांसफार्मर। एचवी ट्रांसफार्मर क्या है, high voltage transformer है। इसमें high voltage transformer में जो प्राइमरी रहती है, प्राइमरी में 230 का सप्लाई दिया जाता है और इसका जो आउटपुट सेकेंडरी, सेकेंडरी में 1500 से लेके 2000 वोल्ट एसी यहाँ पे रहता है। तो कभी भी ध्यान में रखना है, microwave का repair का काम करते हुए कभी भी ये एचवी ट्रांसफार्मर का टेस्टिंग लाइव में मल्टीमीटर से आपके करना, नॉर्मल मल्टीमीटर से करना नहीं है। अगर वैसा होता है तो क्या होगा, आपका मल्टीमीटर भी खराब हो सकता है, अदरवाइज कुछ इंसिडेंट भी हो सकता है। इसीलिए कभी भी एचवी high voltage का जो ट्रांसफार्मर है उसका वोल्टेज चेक करना मल्टीमीटर से नहीं है।
दूसरी बात, यहाँ पे सेकेंडरी में देखो एक फ्यूज़ लगा रहता है। ये क्या है, इसमें रहता है, ये ग्लास फ्यूज़ सेकेंडरी के लिए सेफ्टी के लिए लगा रहता है। दूसरा यहाँ पे क्या है, कैपेसिटर दिया हुआ है। इसमें कैपेसिटर के में कनेक्ट, एक कैपेसिटर का एक कनेक्शन जो एचवी ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी के थ्रू एक कैपेसिटर को आता है। दूसरा यहाँ पे कैपेसिटर के लिए एक डायोड दिया हुआ है, तो वो बॉडी को उसने एक टर्मिनल बॉडी को कनेक्ट है और उसका एक और एक टर्मिनल किधर गया है, magnetron को गया हुआ है। सेम प्राइमरी से एक टर्मिनल आया है, वो भी magnetron को गया है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि एचवी ट्रांसफार्मर के में हाई सब high voltage सप्लाई आता है, सेम जो magnetron है उसमें भी high voltage सप्लाई आता है, तभी भी आपको ध्यान में रखना है लाइव में मल्टीमीटर से यहाँ पे चेक करना नहीं है। नॉर्मली यहाँ पे आपको कोल्ड टेस्ट लेना है। कोल्ड टेस्ट मतलब क्या रहेगा, आप magnetron मेन से ऑफ, microwave मेन से ऑफ करना है और टेस्ट करना ज़रूरी है। ओके, ये यहाँ पे यहाँ पे रिले दिए हुए हैं। ये रिले पर्टिकुलर प्रोग्राम के लिए यहाँ पे फिक्स किए हुए हैं। यहाँ पे सप्लाई पर्टिकुलर यहाँ से वायरिंग के थ्रू यहाँ पे आया हुआ है। अभी सेकंड थिंग, ये जो इसका जो मेन कॉर्ड है 16 एम्पेयर का मेन कॉर्ड है, पर्टिकुलर 16 एम्पेयर के बॉक्स में मेन कॉर्ड फिट हो जाएगा। मेन ये भी ध्यान में रखना है, कस्टमर का सप्लाई चेक करना बहुत ज़रूरी है। जी एसी सप्लाई आ रहा है प्रॉपर आ रहा है कि नहीं, फेज सीक्वेंस प्रॉपर है कि नहीं, अर्थिंग प्रॉपर है कि नहीं है। If in case अगर microwave कंप्लीट डेड रहेगा तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, मेन कॉर्ड चेक करना जरूरी है। मेन कॉर्ड अगर आपका ओके रहेगा तो उसके बाद क्या चेक करना, ये फ्यूज़ चेक करना जरूरी है। फ्यूज़ कैसे चेक करते हैं अभी देखते हैं अपन। अगर microwave पूरी तरह से डेड कंडीशन में है, अगर microwave पूरी डेड कंडीशन में है तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, उसका जो फ्यूज़ है, जैसे यहाँ पे दिखाया गया है मेन कॉर्ड के इधर से जो ये फ्यूज़ आता है, ये फ्यूज़ आपको फर्स्ट चेक करना है। फर्स्ट फ्यूज़ चेक करते वक्त आपको क्या करना है, मल्टीमीटर लेना है, मल्टीमीटर पे कंटिन्यूटी का रेंज सिलेक्ट करना है, फिर आपको चेक करना है। अब जब भी चेक करते हैं फ्यूज़ में बजर आ रहा है, बजर आ रहा है मतलब क्या रहेगा, आपका ये फ्यूज़ ओके है। अगर बजर नहीं आता है that means क्या रहेगा, आपका फ्यूज़ ग्लास फ्यूज़ वो ओपन हो चुका है, इसके लिए वो डेड कंडीशन में है। दूसरी बात, अब हम थर्मोस्टेट कैसा चेक करना है यहाँ यहाँ पे देखेंगे। थर्मोस्टेट जब भी चेक करते हैं तभी भी आपको क्या करना है, कंटिन्यूटी टेस्टर कंटिन्यूटी में रेंज में सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको चेक करना है, थर्मोस्टेट में भी आपको कंटिन्यूटी आनी ज़रूरी है। अगर कंटिन्यूटी नहीं आती है that means क्या रहेगा, थर्मोस्टेट आपका ओपन हुआ रहेगा। इसके लिए आपका magnetron बहुत हीट हो रहा है, वो कट ऑफ नहीं हो रहा है। सेकेंड थिंग, आपका जो फिलामेंट के पास जो थर्मोस्टेट रहेगा उसको भी सेम आपको उसी तरह चेक करना है। अगर फिलामेंट में भी आपका ओवर हीट होता है और कट ऑफ नहीं होता है that means क्या रहेगा, आपका ये थर्मोस्टेट ओपन हुआ रहेगा। तो इस तरीके से थर्मोस्टेट अपन चेक करते हैं। अभी अपन चेक करते हैं magnetron. Magnetron कैसे चेक करते हैं गाइस, आपको क्या करना है, magnetron के लिए ये जो नीचे के टर्मिनल है वो रिमूव करना है। ये रिमूव करने के बाद आपको यहाँ पे रजिस्टर रेंज सिलेक्ट करना है। यहाँ पे रजिस्टर रेंज अपन सिलेक्ट कर दिया। रजिस्टर रेंज सिलेक्ट करने के बाद आपको magnetron को दो इन दिए रहते हैं, दो टर्मिनल रहते हैं। ये टर्मिनल पे ये कनेक्शंस फिट होते हैं। तो आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्या करना है, ये दोनों टर्मिनल का रेजिस्टेंस देखना है। कितना दिखा रहा है, 0.1 से 0.2 दिखा रहा है। रिवर्स में भी चेक करना है। एक बार वन बाय वन बॉडी को भी लगा के चेक करना है, ये वाला फिर ये वाला, कहाँ पे भी कंटिन्यूटी नहीं आती है। That means क्या है, आपका ये magnetron ओके है। अगर magnetron में कंटिन्यूटी आती है तो क्या रहेगा, magnetron शॉर्ट रह सकता है इंटरनली। दूसरी एक बात, कभी-कभी क्या होता है, magnetron की रेजिस्टेंस प्रॉपर दिखाते हैं, बट magnetron जो गाइड रहता है सामने का, जो फर्स्ट जो इसमें इलेक्ट्रो, अ, वेव्स क्रिएशंस करता है, उसका जो एंटीना रहता है वो काला हो जाता है। इन that case अगर काला होता है that means क्या रहेगा, तभी भी आपका ये magnetron खराब हो चुका है, अपन कंसीडर कर सकते हैं। जैसे पहले भी मैंने बताया, अगर एक वन बाय वन टर्मिनल लगा के बॉडी को लगा रहे हैं तो कंटिन्यूटी बचती है, बजर बजता है, that means क्या रहेगा, थर्मोस magnetron ख़राब हो चुका है। ये आप क्या कर सकते हैं, कंसीडर कर सकते हैं। अभी अपन क्या करते हैं कि ट्रांसफार्मर चेक करते हैं। ये कनेक्शन कर दिया आपने। अभी अपन मैग <coughs> हाँ ट्रांसफार्मर चेक कर, पहले आपको क्या करना है, जो ट्रांसफार्मर का इनपुट सप्लाई है इसके टर्मिनल रिमूव कर देना है वन बाय वन। उसके बाद उस पर रजिस्टेंस देखना है, रजिस्टेंस कितना आ रहा है, कितना रजिस्टेंस आ रहा है, 2.3 ओम्स आ रहा है। मत same one by one body को लगा के चेक करना है, कंटिन्यूटी या बजर आ रहा है कि नहीं, वन बाय वन नहीं आ रहा है। That means क्या आपका एचवी ट्रांसफार्मर का जो प्राइमरी वाइंडिंग है आपकी ओके है। इस तरीके से अपन कंसीडर कर सकते हैं कि प्राइमरी में प्रॉब्लम नहीं है। फिर अपन ये कनेक्ट कर देते हैं वापिस। कनेक्ट करने के बाद अपने को क्या करना है, सेकेंडरी चेक करना है। जो एचवी ट्रांसफार्मर की सेकेंडरी वाइंडिंग है वो चेक करना है। यहाँ पे दिख रहा है आपको ये जो सेकेंडरी वाइंडिंग है, सेकेंडरी वाइंडिंग के टॉप में यहाँ पे ग्लास फ्यूज दिया हुआ है और सेकेंडरी का एक वाइंडिंग जो है वो किधर चला जाता है, कैपेसिटर को जाता है। और जो कैपेसिटर से एक ये क्या है कि ये यहाँ पे एक डायोड लगाया हुआ है। दूसरी बात, ये जो ग्लास फ्यूज़ है आपको मैं ओपन करके बताता हूँ। ये वन एम्पियर का ग्लास फ्यूज़ दिया रहा, दिया हुआ है। ये ग्लास फ्यूज़ अपने को चेक करना है। कैसे चेक करते हैं देखो, अभी हम यहाँ पे ग्लास फ्यूज़, अभी हम यहाँ पे ग्लास फ्यूज़ कैसा चेक करना है वो देखते हैं। जैसे यहाँ पे दिखा हुआ है, ये जो ग्लास फ्यूज़ है आपको दिख रहा है, ये ग्लास फ्यूज़ यहाँ पे इस तरीके से माउंट रहता है। अपने को ग्लास फ्यूज़ चेक करना है। ये जो ग्लास फ्यूज़ चेक करते हुए तो भी आपको क्या दिखाएगा देखो, यहाँ पे कंटिन्यूटी में अपन सिलेक्ट करते हैं बजर में, बजर बज रहा है। That means क्या है, आपका ये ग्लास फ्यूज़ ओके है। अगर नहीं बताता है that means क्या रहेगा, वो ग्लास फ्यूज़ ओपन हो चुका है। अभी हम कैपेसिटर को रिमूव करेंगे।
ये कैपेसिटर माउंट किया था, ये कैपेसिटर अपने को रिमूव करना है। आपको यहाँ पे दिख रहा है ये जो टर्मिनल कनेक्शन है ये एचवी ट्रांसफार्मर के सेकेंडरी को कनेक्ट होता है जो फ्यू-, फ्यूजेबल रजिस्टर थ्रू। दूसरा जो टर्मिनल से एक आपका magnetron को गया हुआ है, दूसरा वही, वही से सेकेंडरी में है और ये डायोड से क्या कर रहा है, बॉडी को ग्राउंड किया हुआ है। तो अभी अपन क्या करेंगे, कैपेसिटर पहला कैपेसिटर चेक करेंगे। कैपेसिटर चेक करते टाइम ध्यान में रखना है गाइस, ये कैपे-, एक एचवी कैपेसिटर है, वोल्टेज कितना है 2100 वोल्ट एसी है। जब भी कैपेसिटर आप चेक करते हो संभाल के चेक करना ज़रूरी है क्योंकि इसमें चार्ज रहता है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल जब भी आप चेक करते हो, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, ये वन बाय वन रिमूव करना है इस तरीके से। ये रिमूव करने के बाद आपको ये जो दो टर्मिनल दिए होते हैं, ये दोनों टर्मिनल को इंटरनल एक जो इंसुलेटेड रहेगी उससे क्या करना है, आपको शॉर्ट करना है। शॉर्ट क्यों करना है, इसका इसमें जो चार्ज रहता है वो डिस्चार्ज होना बहुत ज़रूरी है, इसके लिए चार्ज आपको शॉर्ट करना ज़रूरी है। ओके, तो अभी अपन कैपेसिटर कैसा चेक करते हैं वो देखते हैं। तो यहाँ पे अपन कैपेसिटर चेक करने के लिए रेंज सिलेक्ट करते हैं। देखो भाई कैपेसिटर कैसा चेक करना है, यहाँ पे मैं दिखाता हूँ। कैपेसिटर जब भी आप चेक करते हो तो पहला डिस्चार्ज करना है। डिस्चार्ज करने के बाद वन बाय वन टर्मिनल को चेक करना है, फिर रिवर्स बाय रिवर्स में चेक करना है प्रोब चेंज करके। पर्टिकुलर आपका क्या आएगा, यहाँ पे देखो रीडिंग आके जा रहा है, रीडिंग क्या आता है, आता है, आता है और जाता है। That means क्या रहेगा आपका ये कैपेसिटर चार्जिंग डिस्चार्ज होने के कारण वो कैपेसिटर में वैसा रीडिंग आ रहा है। That means क्या, ये आपका जो कैपेसिटर है वो ओके है। Second thing, one by one एक जो टर्मिनल है बॉडी को भी चेक करना है, बॉडी, बॉडी में देखना है, बॉडी में कोई बजर शॉर्ट वगैरह तो नहीं दिखा रहा है, ये आपको चेक करना है। यहाँ पे सिलेक्ट करते बजर, ये भी चेक करना है बॉडी को दिखा रहा है या नहीं है, नहीं दिखा रहा है। That means क्या रहेगा आपका ये कैपेसिटर ओके है। अभी अपने को नेक्स्ट चेक क्या करना है, डायोड चेक करना है। डायोड चेक करने के लिए अपने को क्या करना है, डायोड का रेंज सिलेक्ट करना पड़ेगा। ये जो डायोड है आपको ध्यान में रखना है कि पर्टिकुलर अगर ये डायोड जब भी ख़राब होता है तभी जो high voltage transformer पे ज़्यादा लोड आता है और वो ट्रांसफार्मर हमिंग साउंड क्रिएट करता है। कभी भी ये डायोड ओपन होता है तभी भी आपको ये ध्यान में रखना है। फर्स्ट ऑफ ऑल ये डायोड चेक करना ज़रूरी है। अगर डायोड आपका ख़राब हो चुका है तो ये एच वी ट्रांसफार्मर आपका ज़्यादा हमिंग साउंड क्रिएट करेगा। तो अभी अपन डायोड चेक करते हैं। यहाँ पे दिख रहा है आपको डायोड जो लाइन दिया हुआ है, यहाँ पे जो एनोड है, यहाँ पे कैथोड है। नॉर्मली डायोड रेंज में अपन चेक करते हैं तो फर्स्ट इसमें आपको पर्टिकुलर अगर कोई रेंज दिखाती है फॉरवर्ड बाइस और रिवर्स बाइस कुछ भी नहीं दिखाती, मतलब क्या रहेगा आपका ये डायोड ओके है। इस तरीके से ये डायोड अपन चेक कर सकते हैं और कंसीडर कर सकते हैं डायोड ओके है। अगर कि दोनों में अगर कोई कंटिन्यूटी आती है या कोई रेंज जीरो जीरो बताता है, that means क्या रहेगा आपका ये डायोड शॉर्ट हो चुका है। तो ये डायोड आपको क्या करना है, रिप्लेस करना ज़रूरी है। कभी भी ध्यान में रखना है, जब भी कैपेसिटर का प्रॉब्लम रहेगा याद से आपको ये डायोड भी चेक चेंज करना ज़रूरी है। ओके, तो ये हो गया डायोड चेक करने के बारे में। दूसरा और एक तरीका है डायोड चेक करने के बारे में, जो नाइन वोल्ट का बैटरी आता है लिथियम का, उससे अपन क्या कर सकते हैं, वो डायोड चेक कर सकते हैं। वो कैसा करना है मैं आपको बताऊंगा अभी। अभी आपको मैं यहाँ पे डायोड चेक करने का दूसरा एक तरीका बताता हूँ। जैसे मैंने बताया कि नाइन वोल्ट डीसी का बैटरी होना लिथियम का ज़रूरी है। उसमें क्या करना है, मल्टीमीटर में डीसी रेंज सिलेक्ट करना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, जो, जो, जो आप ये डीसी बैटरी यूज़ कर रहे हैं उसका वोल्टेज प्रॉपर है कि नहीं। ये नाइन वोल्ट का है, अभी यहाँ पे एट पॉइंट फाइव वोल्ट दिखा रहा है। तो आपको अभी यहाँ पे क्या करना है, ये जो डायोड है, डायोड का एक, एक, एक साइड में रेड प्रोब लगाना है, दूसरे साइड में ये जो डायोड का सेकंड टर्मिनल है ये आपके बैटरी के पॉजिटिव को लगाना है और ये ब्लैक प्रोब यहाँ पे नेगेटिव में लगाना है। तो आपको यहाँ पे क्या होएगा, पर्टिकुलर देख चेक करना है, वोल्टेज दिखा रहा ही नहीं। फिर उसको वापस रिवर्स बायस में चेक करना है, डायोड चेंज करना है, उल्टा करना है, उल्टा करके उसको चेक करना है। जैसे यहाँ पे दिख रहा है आपको, देखो मैं यहाँ पे चेक कर रहा हूँ कितना वोल्ट आ रहा है, फाइव वोल्ट आ रहा है। That means क्या हो गया, आपका ये डायोड कंफर्मली ओके है, अपन ये कंसीडर कर सकते हैं। अभी हम यहाँ पे फैन भी, फैन भी चेक करते हैं, फैन का रेजिस्टेंस कितना रहता है या कंटिन्यूटी में अपन चेक करेंगे फैन कितना दिखा रहा है आपका रेजिस्टेंस। यहाँ पे अपन टर्मिनल चेक करेंगे, अभी अपन यहाँ पे कॉइल का रजिस्टेंस चेक करेंगे। आपको यहाँ पे दिख रहा है कॉइल का रजिस्टेंस जो है कितना दिखा रहा है, 412 ओम्स दिखा रहा है। That means क्या है, आपका ये जो फै-, फैन का कॉइल है ओके है। इस तरीके से microwave के जो मेन पार्ट्स है वन बाय अपन वन बाय वन चेक किए है। इस तरीके से इसका रिपेयरिंग किया जाता है। धन्यवाद।